नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल अल्वेज ज्यानपड मेरा नाम है उतकर्ष और मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूँ बिविन रोग और वह रोग जो है वह किस अंग को सरीर में प्रभावित करते हैं उससे रिलेटर जानकाड़ियां जो की कभी-कभी एक जाम में पूछ दिये जाते हैं तो आईए देख लेते हैं तो सबसे पहले निमोनिया, छै रोग, ब्रोंकाइटिस, खांसी, तपेदी ये सब जो हैं वह हमारे फेफडे को प्रभावित करते हैं निमोनिया, छै रोग, ब्रोंकाइटिस, खांसी और तपेदी जो हैं हमारे फेफडे को प्रभावित करते हैं चले नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट है है हैजा, टाइफाइड, पेचिस, डाइडियां ये जो हैं हमारे आथ को प्रभावित करते हैं हैजा को इंगलिज में cholera कहा जाता है हैजा जो है वह bacteria से होता है ठीक है टाइफाइड भी bacteria से होता है यह सबी जो है वह bacteria से होने वाले रोग हैं जिसमें की दस्त होती है ठीक है आगे देखते हैं पोलियो, रेविज, मिडगी, टेटनेस यह सभी जो हैं हमारे तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करते हैं एसकर्वी पाइडिया यह जो है वह मसूड़े को प्रभावित करते हैं इसके उप्चार के लिए सबसे अच्छा है कि आप विटामिन C का सेवन करें विटामिन C के सेवन जो कि खटे फल में होता है तो विटामिन C जो है हमारे मसूड़ों को मजबूत बनाता है और एसकर्वी और पाइडिया होने की इस्थिति में यह उसे विटामिन C डॉक्टर सलाहर देते हैं कि खाने के लिए ठीक है नेक्स्ट देखते हैं हेपेटाइटिस और पीलिया हेपेटाइटिस और पीलिया पीलिया को इंगलिस में जॉन्डिस कहा जाता है यह हमारे यकृत को प्रभावित करते हैं यह यकृत यानि की लीवर को प्रभावित करते हैं हेपेटाइटिस और पीलिया ठीक है नेक्स्ट देखते हैं मलेडिया और प्लेग यह जो है लाल रक्त कनिका जिसे की हम लोग आर बीसी कहते हैं जिसे की हम लोग आर बीसी कहते हैं आर बीसी यान की red blood cell यह जो है हमारे लाल रक्त कनिका को प्रभावित करते हैं देखे अब बात करते हैं अगर malaria की तो malaria जो है वह एनाफिलीस मच्छर के काटने से होता है यह एक परजीवी है प्रोटुजुवा होता है जो की एनाफिलीस मच्छर के काटने से होता है और कुनैन की छाल कुनेन एक ब्रिच है जिसके छाल से दवा बनाई जाती है जो कि मलेरिया को समाप्त करता है ठीक है और यह प्लाजमोडियम जो होता है प्लाजमोडियम इसमें होता है जो कि अवे शरीर में छोड़ देता है जिससे कि मलेरिया हो जाती है रॉनल्ड रॉस ने जो है वह इसका पता लगाया था प्लाजमोडियम का आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा में जानकाडी दे दिया कभी कभी पूझ दिया जाता है ठीक है तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मधुमे हैं मधुमे हैं या डैवटीज है मधुमे और डैवटीज को प्रभावित करने वाले अंग हैं अग्नियासे जीसे की पैनक्रियाज करते हैं डैवटीज या मधुमे हैं जो कि आज के देट में काफी कॉमन सा हो गया है या हमारे पैनक्रियाजे या अग्नियासय को प्रभावित करते हैं ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं काला जारे काला जार जो है वह अस्थी मज्जा को प्रभावित करता है काला जार जो है वह अस्थी मज्जा को प्रभावित करता है अस्थी मज्जा क्या है? अस्थिम मज्जा होता है बोन मेरो जो कि RBC के निर्मान का घढ़ है जहां से RBC का निर्मान होता है वो बोन मेरो होता है RBC का निर्मान काल जो होता है वो चक्र जो होता है मतलब 120 दिन तक जो है यह जीवित रहता है हमारे सरीर में RBC जो है वो 120 दिंदक जीवित रहता है तो RBC का निर्मान जो है वो हमारे अस्थि मज्या से होता है ठीक है Next देखते हैं डिप थीड या अस्थमा या दमा अस्थमा को हम लोग दमा विकाते हैं तो यह जो है स्वांस नली को प्रभावित करती है यानि कि respiratory system यानि कि स्वसन तंत्र को प्रभावित जो है वो डिप थीरिया अस्थमा जो है या करता है हमारे स्वांस नली को प्रभावित ठीक है नेक्स्ट देखते हैं हम लोग घेंगा या ग्वाइटर घेंगा को इंगलिश में ग्वाइटर कहा जाता है या thyroid ग्रंथी तथा गला को प्रभावित ग्येंगा करता है इसलिए इसे ठीक करने के लिए आयोडीन युक्त नमक का उप्योग करने की सलाह दी जाती है आयोडीन युक्त नमक जो है देखे थाइडाइड ग्रंथी जो होता है उसमें आयोडीन भाड़ा होता है थारोकसीन जो होता है वो इसी से रिलेटर है तो यह हमारा ग्वाइटर जो होता है गले में इसमें आय की कमी होती है तो गला फूल जाता है और घेंगा हो जाता है इसलिए डॉक्टर हमें सला देते हैं कि आयोधीन युक्त नमक का परियोग करें ताकि यह बिमारी नहों ठीक है नेक्स्ट देखते हैं ट्राकोमा, गलुकोमा और मोतिया बिंद आप लोग मोतिया बिंद से काफी परचीत होंगे मोतिया बिंद जो है वह आख के लिए काफी कॉमन सी बिमारी है तो इससे प्रभावित होने वाले हमारे अंग है आख है गलुकोमा भी आख की बिमारी है ट्रेकोमा भी जो है वह आख की ही प्रभावित करन वाली बीमारी है तो इससे जो हैं हमारे आप प्रभावित होते हैं उम्मिद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ इस नॉलेज को सेर करें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ठीक इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवा आपका दिन सुबहूँ